तो जिस तरह से बर्फ से हाहा कार मचा है अमेरिका में उसके चलते सूपर पावर भी लाचार नजर आ रहा है आक्टिक ब्लास्ट की वजह से तबाही हुई है और 40 लाक लोग इसकी वजह से प्रभावित हैं जिन इलाकों में लोग प्रभावित हैं वो है न्यूयोक और मॉन्टैना ये इलाके सबसे ज्यादा प्रभावित हैं अमेरिका के बफेलो की अगर बात करें तो यहाँ पर 55 इंच तक की बर्फ जम गई है और इसे सदी का सबसे भयावै बर्फीला तूफान बता रहा है प्रशासन बफेलो में बर्फ बारी के चलते 26 लोगों की अब तक लापता होने की अपडेट भी सामने आई है अमेरिका में बर्फीला तूफान अपने पीछे जो तबाही की तस्वीरे छोड़ कर गया है वो बेहत भयावै है भारी बर्फ बारी के बाद गाड़ियां ही नहीं बलकि इमारते और घर भी इस बर्फ बारी से नहीं बच पाए उत्तरी अमेरिका में आई बर्फीले तूफान ने यहां का क्या हाल किया है उसे बया करने के लिए यह तस्वीरे ही काफी है बर्फीले तूफान ने मानों जिंदगी को यहां जमा कर ही रख दिया है सड़कों पर गाड़िया तो जमी ही है दुकाने और मकान भी जम गए है विसकॉनसिन की ये तस्वीर देखिए अधेरे में हैं शुक्रवार और शनिवार को आए बरफीले तूफान की वज़े से अब तक 30 से ज्यादा लोगों के मारे जाने की खबर है 1977 के एतिहासिक बरफीले तूफान में भी इतनी मौते नहीं हुई थी 1977 की तूफान में 39 लोगों की जान गई थी चलिए अब हम आपको समझाएंगे कि आखिर ये बॉम साइकलोन या फिर आक्टिक ब्लास्ट आखिर क्या होता है जिसने अमेरिका और कैनडा जैसे देशों को जमा दिया है पृत्वी पर सबसे ठंडी जगह अंटार्टिका है जो उत्तरी दूफ पर मौजूद है यहां हर वक्त तापमान तकरीबन माइनस 89.2 डिग्री सेल्सियस रहता है ठंड में तापमान गिरने से उत्तरी दूफ के नजदीक वाले जो इलाके है वहाँ पर बरफीला तूफान चलने लगता है उत्तरी दूफ की तरफ से चलने वाली ये जेट स्ट्रीम या ठंडी हवाएं गर्म इलाकों की तरफ बढ़ती है और उन इलाकों को भी ठंडा कर देती है इन हवाओं की वजह से तापमान कुछी घंटों में माइनस 10 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है ये हवाएं अपने साथ नमी और बर्फ भी लाती है जिसकी वजह से जमकर बर्फ बारी होती है और तापमान शून्य से माइनस 50 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है आक्तिक ब्लास्ट का सबसे ज्यादा असर रश्या के साइबेरिया, अमेरिका, कैनडा में दिखाई देता है इसके अलावा उत्तरी दुरूफ के करीब वाले इलाकों के साथ साथ ब्रिटिन और भारत में भी इसका असर दिखाई देता है अमेरिका में बर्फबारी का असर जन जीवन के साथ साथ उडानों पर साफ तोर पर पड़ा है बर्फीले तूफान की वजह से नियागरा इंटरनाशनल एरपोर्ट पर बर्फ की मोटी परद जम गई है और इस परत को हटाने के लिए मशीनों की मदद ली जा रही है मशीनों की मदद से एरपोर्ट पर जो बर्फ जमी है उसे हटाया जा रहा है ताकि जल्दी से एक बार फिर से उडानों को यहां से शुरू किया जा सके तस्वीरों में आप देखें किस तरह से एरपोर्ट पर बर्फ जमा है और नियागरा एरपोर्ट के साथ साथ आसपास का पूरा इलाका भी बर्फ में ढख गया है यह तस्वीरे एरियल सर्वे के दौरान ली गई है जिसमें साथ दिखाए दे रहा है कि जहां पर आपकी नजर पड़ेगी वहां बर्फ नजर आएगी चाहे एरपोर्ट हो चाहे रेजिदेंशल एरियाज हो अमेरिका में बर्फ बारी से सबसे ज़्यादा प्रभावित न्यू यॉक शहर है यहाँ पर कई इंच बर्फ की मोटी परत जमी हुई है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस कदर बर्फ जमा है गाड़ियों पर जमा बर्फ को देखकर लगता है कि मानो बर्फ का कोई छोटा तीला हो और इसी बर्फ के तीले को हटाने में जुटा है स्थानिय प्रशासन ताकि जल्द से जल्द बर्फ को हटा कर जन जीवन सामा किया जा सके बर्फिले तूफान की वजह से कैनेडा के उंटारियों का फोर्ट एरी टाउन पूरी तरह से जम गया है ड्रोन कैमरे से ली गई इन तस्फीरों को ध्यान से देखिए कैसे पूरे शहर में सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है घर सड़क गाडियां सब कुछ बर्फ में जम गए है कैनडा का नियागरा शेत्र इस वक्त वहाँ पर इमर्जनसी घोशित कर दी गई है फोर्ट एरी, क्रिस्टल बीच, पोर्ट कॉलबर्न, वेंट फ्लीट में हालात बेहत खतरनाग बताय जा रहे हैं अमेरिका की सीमा से सटे इन इलाकों में बर्फ बा आया है कि हालात सामाने होने में अभी कुछ और समय लगेगा तो आपने देखा अमेरिका की साथ साथ कैनडा में बर्फीले तूफान ने जम कर तबाही मचाई है बर्फीले तूफान का असर कैनडा की कई उडानों पर भी पड़ा है कई फ्लाइट्स को तूफान की वजह से कैंसल करना पड़ रहा है तो कई फ्लाइट्स घंटो लेट भी चल रही है जिसकी वजह से एरपोर्ट पर यात्रियों को काफी परिशानी हो रही है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस कदर लोगों की भारी भीड नजर आ रही है एरपोर्ट्स पर लंबी लाइन लगी हुई है ये सभी यात्री अपनी अपनी फ्लाइट्स का इंतजार कर रहे है और कोई अपनी फ्लाइट्स की जानकारी इंफरमेशन बोर्ड से ले झाल